गूड बॉर्णिंग ओल उफ्यू एक बार की बात है एक बच्चा स्कूल में काफी मंद बुध्धी माना जाता था टीचर स्कूल के बच्चे हर कोई उसे चिढ़ाया करते थे तथा कॉमेंट करते थे ऐसे इस्तिति में प्रिंस्पल ने दुखी होकर एक लेटर लिखा और उस बच्चे को दे दिया कहा जा कर अपनी मा को देना माने उस पत्र को पढ़ा और बताया कि इस पत्र में लिखा है कि आपका बच्चा काफी मेधावी है, काफी Iranianट है और मेरे स्कूल में इतने मेधावी इतने intelligent टीचर नहीं है कि हम इने पढ़ा सकते हैं अता आपसे निवेदन है इस बच्चे का सिक्षन आप अपने घर में ही करें समय बीता बच्चे घर पे ही पढ़ाई करना आरम किया समय बीता काल बीता कुछ दिरों के बाद उनकी मा भी एक्सपायर कर गई लग 32-35 साल गुजरने के बाद वह विक्ति एक अच्छे पद्ध को प्राप्त किया और उसे जब घर चेंज करना था दूसरे फ्लैट में जाना था तो सारे समागरियों को ट्रांसपर करने के दौरान उसे एक डौर में एक लेटर मिला वह लेटर देखकर वह विक्ति काफी भावुक हुआ और उसे याद आई यह वही लेटर है जिसमें मेरी तारीफ लिखी हुई थी उसने उस लेटर को देखा खोला और पढ़ा उसमें लिखा था आपका बच्चा काफी मंद बुद्धी है इसके अच्छे परिणाम नहीं हो सकते हैं और इसके कारण मेरे स्कूल का भी नाम खराब होगा वैसी स्तिति में आप अपने बच्चे को अपने घर पे ही रखें और इसे सिक्छन दें लेकिन माने इसके बिप्रीथी कुछ कहा था जिसका परिणाम यह हुआ कि वह बच्चा सरल अलवर्ड आईस्टीन बन गए कहने का तातपरे चानक के ने भी कहा है किसी भी व्यक्ति को प्रतारित मत करो न जाने किस कोयले में हीरा छुपा प्रोडक्शन में हो अप्रेशन में हो तो अगर आप किसी भी व्यक्ति का सबसे स्रश्ट लेना चाहते हैं प्रत्साहित करें चाहे वो आपका कलिग हो या फिर आपका पुत्र या फिर कोई छात्र मर्जी आपकी चैहिंद